हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए जो है NEET 2021 का जो पेपर हुआ है उसमें फिजिक्स के जो क्वेश्चंस हैं उन फिजिक्स के क्वेश्चंस के संपूर्ण सॉल्यूशन लेकर के आया हूं। तो इसे आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, find the value of angle of emergence from the prism, refractive index of glass is root three. ये फिगर दिया गया है। तो इस फिगर में आप ये देख रहे हैं कि ये रेज 90 डिग्री पर आ रही है। जब 90 डिग्री पर आ रही है तो बिना डेविएट हुए अंदर जाएगी, और जब अंदर जाएगी तो यहाँ पर इस पॉइंट पर अगर हम नॉर्मल ड्रा करेंगे तो यह एंगल जो है ये 90 डिग्री हो गया, और ये 60 है और ये 90, तो 9 6 15 150, तो ऊपर वाला हो जाएगा 30 डिग्री। जब ये 30 हो गया और ये 90 हो गया तो ये हो गया 60, जब ये 60 हुआ तो ये हो गया 30 डिग्री। यानी जो बाहर के लिए एंगल ऑफ इमरजेंस होगा that will be angle E. अब यहाँ पर हम अगर स्नेल्स लॉ लगा दें तो ग्लास से अंदर आ रही है, ग्लास से अंदर से होकर के बाहर आ रही है एयर में, तो N G into sine I, ये यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा, equals to N A sine E. और इससे अब हम वैल्यू पुट कर दें तो एन जी जो है root three sine thirty equals to N A air का वन साइन ई, तो sine thirty one by two हो गया, तो रूट थ्री बाई टू बराबर साइन ई, और sine E equals to root three by two यानी ये साइन सिक्सटी का मान होता है, तो ई बराबर सिक्सटी डिग्री, यानी एंगल ऑफ इमरजेंस जो होगा वह सिक्सटी डिग्री होगा। तो इस तरह से करेक्ट ऑप्शन होगा second sixty degree. Question number two, a lens of large focal length and large aperture is best suited is an objective of an astronomical telescope. Astronomical telescope के लिए जो है एपर्चर बड़ा लिया जाता है। यह एपर्चर जो बड़ा लिया जाता है किस लिए लिया जाता है? इसलिए कि large aperture contribute to the quality and visibility of the images, a large area of objective ensures better light gathering power, a large aperture provides a better resolution, all of the above. तो इसमें से जो है ये सभी क्राइटेरिया फुलफिल करता है, मीन्स होगा fourth all of the above. Question number three, the equivalent capacitance of the combination shown in the figure is. ये फिगर आप देख रहे हैं, इस फिगर में आप देख रहे होंगे कि ये सी और ये सी, ये दोनों फिगर जो है में कैपेसिटेंस सी और ये सी है, और ये दोनों यहाँ पर पी के रेस्पेक्ट में पैरेलल जुड़े हैं। जब पैरेलल जुड़े हैं तो यहाँ से ये, अ, जो चार्ज होगा यह बी और डी के सिरे पर, यानी इस पर चार्ज सी सेम होगा, इस पर भी चार्ज सी सेम होगा। जब सेम होगा तो उस केस में क्या होगा कि इनके जो पोटेंशियल हैं वह भी सेम होंगे, तो बी और डी जो है सेम पोटेंशियल पर होगा। बी और डी जब सेम पोटेंशियल पर होगा तो इसका मतलब बी और डी के बीच में जो कैपेसिटर लगा हुआ है ये कोई कंट्रीब्यूशन नहीं देगा। जब कोई कंट्रीब्यूशन नहीं देगा तो इसका मतलब कि ये यहाँ पर अनयूजफुल है।
तो इस तरह से हो जाएगा यह दोनों पैरेलल में, और पैरेलल में आप डायरेक्ट सम होता है तो सी पी और क्यू के बीच में हो जाएगा C plus C that is two C. तो करेक्ट ऑप्शन होगा third two C. Column 1 gives, uh, certain physical terms associated with the flow of current through a metallic conductor. Column second gives some mathematical relations involving electrical quantities. Match column 1 and column 2 with appropriate relations. Column 1 और कॉलम 2 में ये इधर एक्सप्रेशन दिए गए हैं और एक तरफ दिया गया है कि वह कौन सी वैल्यू है, इसे जो है मैच करना है। तो मैच कराने के लिए जैसे ड्रिफ्ट वेलोसिटी है तो आप ये जानते हैं कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी के लिए फार्मूला होता है V D equals to A tau और A equals to F upon M, F के जगह पर E E upon M into tau. अब इसमें से आप देख सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन है, तो E E tau by M, E E tau by M R है, यानी ए के साथ आर लगेगा। ओके, अब इसी तरह से रो बराबर होता है M upon N square tau, यहां पर हमें टाउ की जरूरत है, रिलैक्सेशन टाइम या पीरियड, तो tau equals to M upon N square rho, M upon N square rho P है, यानी बी के साथ लगेगा ऑप्शन पी, ये रिलैक्सेशन सी, सी के साथ लगेगा पी। इसी तरह से current density J equals to I upon A, N E A V D upon A, तो ये एन ई वी डी, और last E equals to rho J, इससे रो बराबर ई बाई जे। अब इसे अगर हम मैच करा दें तो आप इसमें देख रहे होंगे कि ए का आर के साथ, बी का एस के साथ, सी का पी के साथ और डी का क्यू के साथ एक्सप्रेशन मैच करता है। इसका मतलब है इसका करेक्ट ऑप्शन सेकेंड है। Question number 5, an inductor of inductance L, a capacitor of capacitance C and resistor of resistance R are connected in series to an AC source of potential difference V volts as shown in figure. Potential difference across L, C and R is 40 volt, 10 volt and 40 volt respectively. The amplitude of current flowing through LCR series circuit is 10 root 2 ampere. The impedance of the circuit is. अब इस फिगर में आप देख रहे होंगे कि जो है VL 40, VC 10 और VR 40 है, तो जो नेट V होगा V equals to under root VL minus VC square plus VR square, तो VL minus VC करेंगे तो 40 माइनस 10 30 का स्क्वायर प्लस 40 का स्क्वायर, ये 900 प्लस 1600 यानी 2500 हुआ, यानी ये 50 वोल्ट हो जाएगा। और I equals to ten root two, किसी भी LCR circuit में जो करंट फ्लो होती है वो IRMS value होती है, तो इसका मतलब है कि ये वैल्यू जो है IRMS है। तो Z equals to V R M S upon I R M S, तो 50 upon ten root two equals to ये जीरो जीरो कट जाएगा, five upon root two ohm, यानी जो करेक्ट ऑप्शन है वो three five upon root two ohm.
किसी किसी क्वेश्चन में इसके, इस वैल्यू को जो है, जो टेन रूट टू दिया गया है, यहाँ पर इसको पीक वैल्यू मान करके किया जाता है। तो जब पीक वैल्यू मान करके इसको किया जाएगा, उस स्थिति में I equals to I R M S equals to I naught upon root two होता है, तो उसी स्थिति में इसका आंसर फाइव ओम आएगा। लेकिन यहाँ पर यह दिया गया है कि जो इंग्लिश वर्जन होता है वही मान्य होता है, तो इस हिसाब से इसका ऑप्शन होगा five upon root two ohm. Question number six, A parallel plate capacitor has uniform electric field E in the space between the plates. If the distance between the plates is d and the area of each plate is capital A, the energy stored in the capacitor is where epsilon naught is permittivity of free space. तो आप जानते हैं कि एनर्जी स्टोर्ड कैपेसिटर में U equals to half C V square होता है, हाफ सी वी स्क्वायर, और C की value epsilon naught A upon D या एयर कैपेसिटर के लिए, और V equals to E into D, value यहाँ पर पुट कर देते अगर हैं तो ये यहाँ से ई स्क्वायर डी स्क्वायर मिलेगा और डी से डी एक नीचे कट जाएगा, तो one upon two epsilon naught E square A into D, यानी हमारा ऑप्शन होगा four, one upon two epsilon naught E square A D. Question number seven, polar molecules are the molecules having a permanent electric dipole moment, having zero dipole moment, acquire a dipole moment only in the presence of electric field due to displacement of charges, and acquire a dipole moment only when magnetic field is absent. तो इसमें आप देखते हैं कि जो पोलर मॉलिक्यूल होते हैं, पोलर मॉलिक्यूल में अस्थायी वैद्युत ध्रुव आघूर्ण होता है, और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जब वह electric field, external electric field में रखे जाते हैं तब भी जो है वह डाइपोल की तरह से बिहेव करते हैं। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर आवेश विस्थापन के कारण भी होता है, आवेश विस्थापन के कारण भी होता है, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन आपके पास है इसमें से होगा having permanent electric dipole moment, option one. Question number eight, consider the following statements A and B and identify the correct answer. A, a Zener diode is connected in reverse bias when used as voltage regulator. The potential barrier of PN junction lies between 0.1 volt to 0.3 volt. अब आपसे पूछा गया है, ऑप्शन वन है A is correct but B is, A is incorrect but B is correct, A and B both are correct, A and B both are incorrect, A is correct and B is incorrect. तो हम यहाँ स्टेटमेंट से देखेंगे, Zener diode is connected in reverse bias, यानी रिवर्स बायस में ही इसको जोड़ा जाता है वोल्टेज रेगुलेटर के लिए, यानी ए सही होगा, तो ए इज करेक्ट होगा। सेकेंड, सेकेंड में जो है potential barrier for silicon 0.7 volt होता है और जर्मेनियम के लिए 0.3 वोल्ट होता है, यानी पीएन जंक्शन के लिए जो पोटेंशियल बैरियर होगा that lies between 0.3 volt to 0.7 volt, but here given 0.1 volt to 0.3 volt, means option B is correct, incorrect, B is, statement B is incorrect. So A is correct and B is incorrect, means our correct option is 4. A is correct and B is incorrect. A particle is released from height S from the surface of the earth. At a certain height, its kinetic energy is 3 times its potential energy. The height from the surface of the earth and speed of the particle at the instant are respectively given. अब इसमें क्या होगा? इसमें आप ये देखिए कि ये हाइट h है और जब यह हाइट h है तो जब यहाँ से यह गिराया जाता है तो सपोज कर लीजिए कि भी वेलोसिटी एक्वायर करेगा तो यह डिस्टेंस x travel करता है, टोटल s दिया गया है तो नीचे की डिस्टेंस हो जाएगी s minus x. यहाँ पर जो वेलोसिटी एक्वायर करेगा v square equals to u square plus two g h, u की वैल्यू जीरो है तो zero plus two g x that is two g x. Kinetic energy at the point k equals to 1 upon 2 m v square. In place of v if we put 2gx then we get 1 by 2 m 2gx that is mgx, and potential energy will be mg h, h stands for s minus x, that is, that will be P equals to mg s minus x. According to question, kinetic energy equals to 3 times potential energy. Therefore mgx equals to 3 mg into s minus x. After solving the value we will get x equals to 3s by 4. But here we have to find the height from the ground. So s minus 3s by 4, that is s by 4. Then, uh, our option will be s by 4, and s by 4 is given in 1, 2, 3 in all. And again height, uh, from ground when we reaches at the point, the velocity equals to under root 2gx. If we put the value of x, we will get under root 3gs upon 2, means our option is 1 s by 4 and under root 3 gs by 2, यानी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा first. Question number 10. An electromagnetic wave of wavelength lambda is incident on a photosensitive surface of negligible work function. If m mass is the photoelectron emitted from the surface has de Broglie wavelength lambda d, then what will be correct? तो यहाँ पे आप जानते हैं कि E equals to होता है एच सी बाई लैम्डा और काइनेटिक एनर्जी जो होती है P square by two M होता है, तो P square equals to two M H C by lambda और P बराबर H upon lambda de Broglie wavelength. तो यहाँ पर P के जगह पर हम H अपान लैम्डा D का square equals to two M H C upon lambda put करेंगे, तो H square upon lambda D square equals to two M H C upon lambda. यहाँ से एक एच जो है इसी एच से कट जाएगा, तो lambda equals to two M C upon H into lambda D square. अब आप इसमें देखिए ऑप्शन कौन सा है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है option number 4, lambda equals to two M C upon H lambda D square.
Question number 11, the effective resistance of parallel connection that consist of four wires of equal length, equal area of cross section and same material is 0.25 ohm. What will be the effective resistance if they are connected in series? यानी ये शुरू में कह रहा है कि, अ, चार रेजिस्टेंस हैं और चारों रेजिस्टेंस पैरेलल में जोड़े हैं, तो पैरेलल में जोड़ेंगे तो हो जाएगा ये one by x plus one by x plus one by x से फोर बाई एक्स, इसका रेसिप्रोकल तो एक्स बाई फोर, और दिया गया है कि इसकी जो वैल्यू है वो जीरो पॉइंट टू फाइव है, तो एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा फोर से मल्टीप्लाई वन ओम। अब ये कह रहा है कि इसे जो है अगर सीरीज में जोड़ दिया जाए तो क्या होगा, तो सीरीज में जोड़ देंगे तो इसका चार गुना हो गया, that is four ohm, option one. Question number twelve, water falls from a height of 60 meter at the rate of 15 kilogram per second to operate a turbine. The losses due to frictional force are 10% of the input energy. How much power is generated by the turbine? G की वैल्यू दी गई है। अब यहां पर देख रहे हैं कि 10% लॉस हो जा रहा है, तो इसका मतलब 90% मिलेगा। तो H की वैल्यू 60 है, rate of falling of water 50 kilogram per second, loss 10%, यानी जो नेट एनर्जी है 90% ऑफ पोटेंशियल एनर्जी, यानी 90% ऑफ एमजीएच, तो 90 अपॉन 100 इंटू एमजीएच, एम 15, जी 10 और एच 60। इसके सिंप्लीफाई करेंगे 8100 वाट और इसे 1000 से डिवाइड कर दीजिए तो 8.1 किलो वाट आपका ऑप्शन हो गया 3 8.1 kilo watt. Question number 13, ये spring is stressed by a 5 centimetre by a force 10 newton. The time period of oscillations when a mass of 2 kilogram is suspended by it is. तो यहां पे दिया गया है एफ का मान 10 न्यूटन, एक्स 5 सेंटीमीटर, तो 5 into ten पर माइनस टू मीटर, के की वैल्यू आपको फाइंड करना है, एम 2 किलोग्राम दिया गया है। तो K equals to F by X according to Hooke's law, then K equals to 10 upon 5 into ten minus two, ये आ जाएगा 2 इंटू टेन पावर टू, और टाइम पीरियड होता है 2 pi under root M by K, इसको वैल्यू पुट कर देंगे तो आ जाएगा 0.628 सेकेंड, यानी ऑप्शन होगा 1 0.628 second. Question number 14, A body is executing simple harmonic motion with frequency n. The frequency of its potential energy is what? 4n, n, 2n and 3n. तो आपको पता है कि x equals to a sin omega t, ये सिंपल हार्मोनिक के लिए डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन होता है। पोटेंशियल एनर्जी के लिए u equals to one upon two k x square, x की वैल्यू हम पुट कर देंगे a sin omega t, तो one upon two k a sin omega t का स्क्वायर, और इस तरह से मिल गया one upon two k a square sine square omega t. Sine square omega t को जो है हम चेंज कर देंगे तो one minus cos two omega t upon two, और ये ओमेगा इक्वल्स टू होता है टू पाई एन, तो यहां पर पुट कर देंगे टू पाई एन, तो ये इस तरह से मिल जाएगा cos two pi two n into t. तो इस तरह से आपने देखा कि जो फ्रीक्वेंसी है ये टू एन टाइम्स हो गई, यानी इसका ऑप्शन होगा 3।
Question number 15, An infinitely long straight conductor carries a current of 5 ampere as shown. An electron is moving with a speed of 10 to the power 5 meter per second parallel to the conductor. The perpendicular distance between the electron and the conductor is 20 centimeter at an instant. Calculate the magnitude of the force experienced by the electron at that instant. यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये एक वायर है पी क्यू, इसमें 5 एम्पियर की करंट फ्लो कर रही है। इससे 20 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर एक इलेक्ट्रॉन है और ये इलेक्ट्रॉन 10 to power 5 metre पर सेकेंड स्पीड से जा रहा है। तो सबसे पहले तो आप ये फाइंड करेंगे कि इस पी क्यू वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी। तो मैग्नेटिक फील्ड होगी B equals to mu naught I upon two pi R. इसकी वैल्यू पुट कर देंगे तो 5 into ten power minus six tesla. Force on electron on, तो F equals to Q V B, तो ये Q का मान यानी इलेक्ट्रॉन है तो 1.6 ten power minus nineteen into ten power five और V का मान 5 into ten power minus six, ये वैल्यू पुट कर देंगे। तो इस तरह से ये आपको मिल गया 8 into ten power minus twenty newton. तो ऑप्शन होगा 1, 8 into ten power minus twenty newton. Two charge spherical conductors of radius R1 and R2 are connected by a wire. Then the ratio of surface charge densities of sphere sigma 1 upon sigma 2 is क्या होगा? Potential will be same after connecting. जब दोनों को जोड़ देंगे तो पोटेंशियल सेम हो जाएगा। जब पोटेंशियल सेम हो गया यानी V1 बराबर V2, तो K Q1 upon R1 equals to K Q2 upon R2, इससे Q1 upon Q2 मिल जाएगा R1 upon R2। Sigma 1 upon sigma 2 बराबर हो जाएगा, सिग्मा 1 का मान हो गया Q1 upon 4 pi R1 square और sigma 2 Q2 upon 4 pi R2 square. यहाँ पर जो वैल्यू कैंसिल हो रही है कैंसिल कर दीजिए, Q one upon Q two into R one square upon R two square. यहाँ से है Q one upon Q two बराबर R one upon R two, put कर देंगे तो आर टू एक यहाँ are to से कट जाएगा, एक आर वन इससे कट जाएगा, तो R two upon R one. तो जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा that will be third, R two upon R one. Question number 17, the electron concentration in an N type semiconductor is the same as hole concentration in a P-type semiconductor. An external field, electric field is applied across each of them. Compare the currents in them. अब आपको ये बताना है कि करंट जो है एन टाइप में अधिक होगी कि पी टाइप में अधिक होगी और क्यों होगी। तो you know that I equals to N E A V D होता है, V D equals to mu E होता है, जहां पर म्यू जो है इसकी मोबिलिटी है। Mobility of electron is greater than mobility of holes due to, uh, massive elect-, uh, massive nature, यानी इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कम होता है और होल का द्रव्यमान अधिक होता है, इसलिए जो है मोबिलिटी जो है इलेक्ट्रॉन की अधिक होती है और होल्स की अधिक, अ, कम होती है। यही रीजन है कि जो करंट होगी वह इलेक्ट्रॉन की वजह से अधिक होगी और होल में कम होगी। यानी एन टाइप में धारा जो है, एन टाइप में धारा अधिक होगी और पी टाइप में कम होगी, यानी current in N type is greater than current in P type.
The number of photons per second on average emitted by the source of monochromatic light of wavelength 600 nanometer when it delivers the power of 3.3 into 10 power minus 3 watt will be, ये प्लैंक कांस्टेंट का मान दिया गया है। तो एक फोटान की ऊर्जा निकाल लीजिए और पूरे को जो है आप डिवाइड कर दीजिए तो नंबर ऑफ फोटान्स जो है निकल जाएँगे। तो लैम्डा दिया गया 600 न्यूटन नैनोमीटर, इसको चेंज कर लेंगे six into ten power minus seven metre आ जाएगा। ई बराबर H C one lambda, value put करेंगे three point three ten power minus nineteen joule आएगा। Number of photon falling per second, तो एन ले लीजिए, तो एन बराबर power upon E of one photon per second, तो three point three into ten power minus three upon ये डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा टेन टू दी पावर सिक्सटीन, यानी करेक्ट ऑप्शन होगा four ten to the power sixteen. The half life of radioactive nuclide is hundred hours. The fraction of original activity that will remain after 150 hours should be, क्या होगा? तो आपने सूत्र पढ़ा है एन बराबर n upon N naught equals to one upon two to the power n, where n is number of half lives. तो हाफ लाइफ्स की निकालने के लिए ये टोटल 150 आवर्स है और हाफ लाइफ होता है 100, तो हो गया 150 अपान 100 यानी थ्री बाई टू आ जाएगा। थ्री बाई टू का मतलब हो गया कि वन बाई टू एक बार into under root one upon two, तो इस तरह से one upon two root two, यानी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा three one upon two root two. Question number 20, if E and G respectively denote energy and gravitational constant, then E by G has the dimension of, dimension निकालना है तो E by G बराबर क्या हो जाएगा, E का मान हो गया work done force into displacement, तो F into R हो गया, ये हो गया F R square upon M square. अब देखिए यहाँ पे F के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, या F से F को काट दीजिए तो R M square upon R square, एक R भी कट जाएगा, M square upon R, M का मान हो गया एम टू और आर ऊपर चला गया एल माइनस वन और टी का हो जाएगा जीरो। अब देखिए कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, तो इसमें आपको ऑप्शन दिख रहा है second, M two L minus one T zero. Question number 21, A nucleus with mass number 240 breaks into two fragments each of mass number 120. The binding energy per nucleon of unfragmented nuclei is 7.6 MeV, while that of fragments is 8.5 MeV. The total gain in binding energy in the process is what? Binding energy per nucleon equals to energy of product minus energy of parent atom. तो ये हो जाएगा आपका प्रोडक्ट में यह हुआ 120 120 का टूटा तो 120 इंटू 8.5, 120 इंटू 8.5 ये ऐड हो जाएगा, यानी हम इसको लिख सकते हैं 120 प्लस 120 इंटू 8.5 माइनस ये पेरेंट आइटम का 240 इंटू 7.6 हो जाएगा। अब इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा 216 MEV, यानी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वन दो सौ सोलह MEV।
A dipole is placed in an electric field as shown in which direction will it move. एक इलेक्ट्रिक फील्ड इधर दिखाई गई है और यह plus Q minus Q electric dipole है। तो इसमें आप देख रहे हैं कि Q जो है E के नियरर है, यानी ये क्लोजर है, इसका मतलब हो गया कि electric field E1 is greater than E2, यानी प्लस Q के लिए E1 है, तो E1 is greater than E2, यानी नेट फोर्स जो होगा वह डाइपोल पर एक्ट करेगा towards right due to decrease in potential energy, यानी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा third, towards the right as its potential energy will decrease. Question number 23, if force F, acceleration A and time t are chosen as the fundamental physical quantities, find the dimensions of energy. Find करना है तो डायमेंशन ऑफ एनर्जी क्या होती है, E equals to M L two T minus two, और रिलेशन आपको फाइंड करना है एफ ए टी में, तो E proportional F power A, A power B, T power C, यानी ए बी इसकी डायमेंशन होगी। तो दोनों तरफ की डायमेंशन रख दीजिए, फोर्स का हो गया M L T minus two, इसका पावर ए, एक ए जो है एक्सिलरेशन है तो एल टी माइनस टू, इसका बी और टी टाइम है। अब इसे पावर कलेक्ट कर लीजिए तो इधर का हो जाएगा M A L A plus B T minus two A minus two B plus two C. इसे कंपेयर कर लीजिए लेफ्ट और राइट का, तो A equals to one, A plus B equals to two, minus two A minus two B plus C equals to minus two, तो ए इक्वल्स टू वन हो गया तो B equals to two minus one, यहां से वन मिल जाएगा और यहां पर ए बी की वैल्यू पुट कर दीजिए, सी इक्वल्स टू टू मिल जाएगा। तो इस तरह से A equals to one, B equals to one, C equals to two, यानी one one two, one one two, आप देख रहे हैं किसमें है, थर्ड ऑप्शन है, तो इसका मतलब हो गया तीसरा वाला F A T two. A thick current carrying cable of radius capital R carries current I uniformly distributed across its cross section. The variation of magnetic field B R due to the cable with the distance R from the axis of the cable is represented by, ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो सबसे पहले तो आप इसमें जाने कि ये होता क्या है। B equals to mu naught I upon two pi R square into R, ये होता है R is less than capital R के लिए, यानी तार के अंदर। तो तार के अंदर की बात करें तो B proportional small R. Second, surface से बाहर mu naught I upon two pi R, यानी R is greater R equal to R के लिए, तो B proportional one by R. तो इस तरह से क्या होगा, अंदर स्टेट और बाहर ये कर्व में आएगा। तो इस तरह से B proportional R और B proportional one by R का ये चौथा ऑप्शन होगा, यानी करेक्ट ऑप्शन होगा number four.
Match column one and column two and choose the correct match from the given choice. देखिए कॉलम वन और कॉलम टू का मैचिंग कराना है। Root mean square speed of gas molecule, pressure exerted by ideal gas, average kinetic energy of molecule, total energy of one mole of diatomic gas. तो वीआरएमएस होता है under root three R T by M, pressure exerted by ideal gas होता है one by three M N V square bar, average kinetic energy होती है three by two K B T और total internal energy of one mole of diatomic gas five by two R T. इसे मैच करा दे तो ऑप्शन नंबर फोर, ए का क्यू, बी का पी, सी एस और डी का R. Question number twenty six, a radioactive nucleus Z X A undergoes spontaneous decay in the sequence, ये देख रहे होंगे, where Z is the atomic number of element X, the possible decays particle in the sequences are. आपको बताना है कि इसमें जो है कौन कौन से पार्टिकल जो है निकले। तो देखिए पहला है जेड एक्स ए है, ये जेड माइनस वन हो गया, यानी यहां पर एक जो है एटॉमिक नंबर की कमी हुई, यहां पर एटॉमिक नंबर की दो की कमी हुई और यहां पर एटॉमिक नंबर माइनस वन की कमी है। तो जब एक अल्फा पार्टिकल निकलता है, जब जो है एक अल्फा पार्टिकल निकलता है तो टू की कमी होती है, तो यहां पर टू की कमी हुई, इसका मतलब है कि यहां से अल्फा पार्टिकल निकला। इसके बाद एक की कमी होती है तो इसका मतलब है कि वह बीटा प्लस निकला, और एक की वृद्धि हो गई यानी माइनस वन की हुई तो बीटा नेगेटिव हो गया। तो इस तरह से पहले क्या होगा, बीटा प्लस, दूसरा अल्फा और तीसरा बीटा माइनस, यानी हमारा ऑप्शन होगा four. A cup of coffee cools from 90 degree centigrade to 80 degree centigrade in time T minute when the room temperature is 20 degree centigrade. The time taken by a similar cup of coffee to cool from 80 to 60 at room temperature same at 20 degree. देखिए काफी जो है 90 से 80 डिग्री तक ठंडी होती है टी मिनट में, जबकि कमरे का ताप 20 डिग्री है। उसी कमरे के ताप पर समान तरह के कप को जो है यानी काफी को ठंडा कर किया जा रहा है 80 से 60 तक, तो कितना समय लगेगा। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए न्यूटन का कूलिंग लॉ लगाएंगे आप। ये 90 minus eighty upon T time equals to K times ये एवरेज टेम्परेचर, तो 90 plus 80 upon two minus room temperature, तो इससे मिल जाएगा 10 बाई टी बराबर 65 के। इसी तरह सेकेंड केस में 80 minus 60 upon T dash equals to K 80 plus 60 upon two minus 20, तो 20 अपान टी डैश बराबर 50 के। इन दोनों को डिवाइड कर दीजिए, जब डिवाइड कर देंगे तो इस तरह से मिल जाएगा T dash equals to thirteen T upon five, तो हमारा ऑप्शन होगा three thirteen upon five T.
A small block slides down a smooth inclined plane starting from rest at time t equals to 0. Let Sn be the distance traveled by the block in the interval t equals to n minus 1 to t equals to n. Then the ratio Sn upon Sn plus 1 is what? At t equals to 0, u equals to 0. Sn equals to u plus half a 2n minus 1. T में सेकंड में चली गई दूरी यानी distance travelled in nth time nth second, तो Sn बराबर u plus half a two n minus one, तो Sn equals to half a two n minus one क्योंकि u, u का मान जीरो। इसी तरह से n के जगह पर n प्लस वन रखेंगे तो half a two n plus one minus one, तो ये half a two n plus two minus one, two में से एक गया तो ये प्लस आ जाएगा। S n upon S n plus one divide कर देंगे two n minus one upon two n plus one, यानी हमारा ऑप्शन होगा third two n minus one upon two n plus one. Question number 29. A capacitor of capacitance C is connected across an AC source of voltage V given by V equals to V naught sin omega t. The displacement current between the plates of the capacitor would then be given by क्या होगा डिस्प्लेसमेंट करंट? तो डिस्प्लेसमेंट करंट के लिए आप फाइंड करिए तो V equals to होता है V naught sin omega t, but V equals to Q by C, तो इसे हम लिख सकते हैं Q by C equals to V naught sin omega t, यानी Q equals to C V naught sin omega t। और I equals to होता है dQ by dt, तो d by dt C V naught sin omega t का हो जाएगा ओमेगा cos omega t। तो इस तरह से जो डिस्प्लेसमेंट करंट है यानी यही करंट जो डिस्प्लेसमेंट करंट होगी इसके बीच में, तो I D equals to V naught omega C cos omega t, यानी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा second I D equals to V naught omega C cos omega t. Question number 30. In a potentiometer circuit, a cell of EMF 1.5 volt gives balance point at 36 centimeter length of wire. If another cell of EMF 2.5 volt replaces the first cell, then at what length of the wire the balance point occurs? तो इसमें आपको पता है कि E1 by E2 equals to L1 upon L2 होता है। E1 का मान 1.5, E2 2.5 और L1 36, L2 find करना है। तो L2 equals to 36 into two point five upon one point five, simplify करेंगे, दशमलव हटा दीजिए, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच पच्चे पच्चीस, तीन से इसको काट दीजिए बारह, बारह पच्चीस साठ, साठ सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन होगा सेकेंड 60 सेंटीमीटर। ये screw gauge gives the following readings when used to measure the diameter of a wire. Main scale reading 0 millimeters, circular scale reading 52 divisions. Given that 1 millimeter of main scale correspond to 100 division on circular scale, The diameter of the wire from the above data is क्या होगा? तो least count of screw gauge, value of one division on main scale upon number of number on circular scale. तो एक डिवीजन का मान है एक मिलीमीटर और इस पर खानों की संख्या 100, तो यानी 0.01 मिलीमीटर। तो डायमीटर ऑफ वायर क्या होता है? मेन स्केल की reading plus circular scale division into least count. तो ये हो गया आपका जीरो और सी एस डी है 52, लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो वन, यानी ये 0.52 यानी 0.52 एम एम, सेंटीमीटर बदलेंगे तो 10 से भाग दे देंगे तो 0.052 सेंटीमीटर, यानी करेक्ट ऑप्शन होगा one, zero point zero five two centimetre. Question number 32, for a plane electromagnetic wave propagating in x direction, which one of the following combination gives the correct possible directions for electric field E and magnetic field B respectively? Options are given 1 2 3 4. तो इसमें आप जानते हैं कि electric field is perpendicular to both electric field as, uh, electric field as well as magnetic field. जो, uh, वेव है, जो वेव है वह वेव जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वह इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर होती है। यानी अगर जे और के डायरेक्शन में दिया गया है तो वह I direction में आना चाहिए। तो अब देखिए जो फर्स्ट ऑप्शन में दिया गया है वैल्यू दी गई है माइनस जे प्लस के और माइनस जे प्लस के दिया गया है। तो इसे अगर हम ई क्रॉस बी निकालें तो ई क्रॉस बी की वैल्यू आएगी जीरो आई। सेकेंड से अगर हम निकालते हैं ये वैल्यू पुट करके तो इसकी वैल्यू आती है जीरो आई। थर्ड से निकालते हैं तो ये आता है टू आई और फोर्थ से निकालते हैं तो जीरो आई। तो इसमें देख रहे हैं कि फर्स्ट, सेकेंड और फोर्थ ऑप्शन में जीरो आ रहा है, थर्ड में आ रहा है आई के रिस्पेक्ट में। इसका मतलब है कि जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वह minus J plus K minus J minus K, ये ऑप्शन होगा और ये option number third. Question number 33, the escape velocity from the earth surface is v. The escape velocity from the surface of another planet having a radius 4 times that of Earth and same mass density is what will be 4v, v, 2v or 3v? तो इस पे, अ, एस्केप वेलोसिटी होती है V E under root two G M by R, यानी यहाँ पर दिया गया are to बराबर फोर are one. तो अगर V one by V two रखें तो इस फार्मूले से मिल जाएगा under root M one upon M two into R two upon R one. M one क्या होगा? आयतन गुणे घनत्व, तो four upon three pi R one cube into rho, यानी वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, और इसी तरह से इसका हो गया। अब यहाँ पर रो से रो कट जाएगा, फोर अपान थ्री पाई से फोर अपान थ्री पाई कट जाएगा, R one cube upon R two cube into R two by R one, एक आर वन इससे कट गया और एक are to इससे कट गया, तो R one upon R two का स्क्वायर अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो R one upon R two. अब यहां से देखिए R one upon R two करेंगे तो वन बाई फोर, यानी V two equals to four V one, यानी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा one four V.
A convex lens A of focal length 20 centimeter and a concave lens B of focal length 5 centimeter are kept along the same axis with a distance d between them. If a parallel beam of light falling on A leaves B as parallel beam, then the distance d in centimeter will be. इसमें ये कहा गया है कि एक उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस पर जो है पैरेलल बीम ऑफ लाइट पड़ रही है और इससे डी डिस्टेंस पर एक जो है कॉनकेव लेंस रखा गया है, तो किस स्थिति में यानी इन कॉनकेव और कॉन्वेक्स के बीच में कितनी दूरी रखी जाए कि यहाँ से जो पैरेलल लाइट आ रही थी वह कॉनकेव लेंस से पैरेलल जाए। तो चलिए अभी सब कुछ भूल जाइए, ये पैरेलल बीम आ रही है, पैरेलल बीम रिफ्लेक्शन के बाद इसके फोकस पर कंसंट्रेट होगी, तो जब फोकस पर कंसंट्रेट होगी तो इसका फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर है, यानी यहाँ से 20 सेंटीमीटर पर ये फोकस होगी। लेकिन यह जो है इसके बीच में रखा गया है डी डिस्टेंस पर, जब डी डिस्टेंस पर रखा गया है तो जो फोकस पर आने वाली लाइट है, फोकस पर जो आने वाली लाइट है रिफ्रैक्शन के बाद ये क्या होगा, इस बीम से पैरेलल हो जाएगी। इसका मतलब हो गया कि इसके बीच की जो डिस्टेंस है डी वो कितना होगा, यहाँ से लेकर के और एफ तक की दूरी 20 सेंटीमीटर है और ये दूरी जो है 5 सेंटीमीटर है, क्योंकि ये 5 कैसे हुआ, कॉनकेव लेंस की फोकल लेंथ 5 सेंटीमीटर है तो ये 5 सेंटीमीटर हुआ, यानी इसके बीच की जो डिस्टेंस है यह 15 सेंटीमीटर, यानी d equals to twenty minus five यानी 15 सेंटीमीटर। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा third 15 centimetre. The velocity of a small ball of mass m and density d when dropped in container filled with glycerine becomes constant after some time. If the density of glycerine is d by 2, then the viscous force acting on the ball will be क्या होगा? तो आपको पता है कि जब किसी भी लिक्विड में कोई बॉल को ड्रॉप करते हैं तो जब इस पर जो है विस्कस फोर्स और लगने वाला नीचे की तरफ जो फोर्स है ये दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाते हैं तो यह कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करने लगती है। तो ये इसका जो टोटल वेट है यह नीचे की तरफ काम करेगा, विस्कस फोर्स ऊपर की तरफ काम करेगा। मास बराबर होता है वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, तो m बराबर four upon three pi r cube into D. अब जो पार्टिकल जब टर्मिनल वेलोसिटी गेन कर लेगा तो विस्कस फोर्स जो होगा वह नीचे वाला भार यानी four upon three pi r cube D into g और ऊपर वाला भार यानी four upon three pi r cube D by two, क्योंकि इसका जो है डी बाई टू ग्लिसरीन का दिया गया जो कि बॉयंट फोर्स लगाएगा। तो इन दोनों का difference four upon three pi r cube और इंटू डी, ये इसका मास होगा, तो एम जी और इधर हो गया ये भी एम जी बाई टू, तो M G minus M G by two equals to M G by two, यानी ऑप्शन टू होगा correct, M G upon two.
ये uniform rod of length 200 centimetre and mass 500 gram is balanced on a wedge placed at 40 centimetre mark. A mass of 2 kilogram is suspended from the rod at 20 centimeter and another unknown mass m is suspended from the rod at 160 centimeter mark as shown in the figure. Find the value of m such that the rod is in equilibrium. अब इस फिगर में आप देख रहे हैं कि 20 सेंटीमीटर पे 2 किलोग्राम, 40 सेंटीमीटर पर यह जो है फलक्रम इसका फिक्स है और यह जो है 160 सेंटीमीटर पे रखा गया है m। तो इस फिगर को अगर हम रिड्रा करें तो 20 पर जो है 2 किलोग्राम है, इसके बाद 40 पर यह फलक्रम है और इसका जो टोटल वेट है वह 500 ग्राम है, इसका मतलब 500 ग्राम है तो 0.5 केजी और यह इसके सेंटर पर काम करेगा तो 200 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है तो इसकी लंबाई 100 सेंटीमीटर पर यह काम करेगा और 160 पर यह एम केजी रखा गया है। अब फलक्रम के अबाउट लेफ्ट और राइट का जो मोमेंट ऑफ फोर्स है यह दोनों एक दूसरे को बैलेंस करेगा। तो इस तरह से प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट की हेल्प से इधर का मोमेंट हो जाएगा 2 किलोग्राम इंटू जी, यानी एफ होता है ना, एफ इंटू डी, तो 2 किलोग्राम इंटू जी 10 और ये डिस्टेंस यहां से यहां तक की डिस्टेंस हो गई 20 सेंटीमीटर यानी 0.2 इक्वल्स टू, ये आप देख रहे हैं 0.5, यहां से इसके बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, ये 40 पर और ये 100 पर है तो इसके बीच की दूरी हो जाएगी 60 सेंटीमीटर यानी 0.6, तो ये हो जाएगा 0.5 into G ten into zero point six distance हो गया, प्लस एम इंटू या 160 यहां से दूरी, तो यहां से दूरी कितनी हो जाएगी 160 में से जो है ये 40 इधर का माइनस हो जाएगा तो यहां से यहां तक की दूरी हो जाएगी 120 यानी 120 यानी 1.2 मीटर। तो एम इंटू टेन यानी जी और इंटू 1.2। अब इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो इधर 4 हो गया equals to three plus twelve M, तो twelve M equals to one यानी M equals to one by twelve K G. तो जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा one, one upon twelve K G. Question number 37, from the circular ring of mass m and radius capital R and arc of corresponding to a 90 degree sector is removed, the moment of inertia of the remaining part of the ring about the axis passing through the center of the ring and perpendicular to the plane of the ring is k times mr square, then the value of k is क्या होगा? ये देखिए पूरी ये सर्कुलर रिंग है, जब सर्कुलर रिंग है इसका मास m है, इसके सेंटर से होकर जाने वाली लाइन के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो होता है एम आर स्क्वायर। अब क्या है कि इसमें से वन बाई फोर कट कर दिया गया, जब वन बाई फोर कट कर दिया गया तो moment of inertia of three by four ring I dash three by four M R square हो जाएगा। अब ये दिया गया है कि जो three by four M R square है यह के इंटू एम आर स्क्वायर के बराबर है, तो के की वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री बाई फोर, यानी करेक्ट ऑप्शन होगा हमारा second three by four.
Question number 38, A uniform conducting wire of length 12A and resistance capital R is wound up as current carrying coil in the shape of an equilateral triangle of side A and a square of side A. The magnetic dipole moments of the coil in each case respectively are. यानी एक तार है, उसकी लंबाई 12A है, उसे जो है इक्विलेटरल ट्रायंगल में और एक स्क्वायर में बनाया गया है जिसमें साइड ए है। तो अगर हम ट्रायंगल बनाते हैं तो ए ए ए यानी इसका पेरीमीटर 3 होगा, तो इस तरह से कितने जो है ट्रायंगल बनेंगे, twelve A upon three A यानी 4 बनेंगे। स्क्वायर है ए ए तो ये फोर ए हो गया, तो इसमें कितने स्क्वायर बनेंगे, four A upon, twelve A upon four A तो 3 बनेगा। अब एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल होती है root three by four A square, तो 4 का कितना हो जाएगा, 4 इंटू इतना हो जाएगा। टोटल एरिया ऑफ स्क्वायर एक का ए स्क्वायर है तो 3 का थ्री ए स्क्वायर हो जाएगा। जो magnetic dipole moment M equals to I into A होता है, तो इधर का हो जाएगा आई इंटू ए यानी रूट थ्री ए स्क्वायर, तो रूट थ्री को पहले लिख देंगे root three I A square, ये हो जाएगा ट्रायंगल से रिलेटेड। और जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट है एसोसिएटेड विद स्क्वायर, तो I equals to total area three A square, तो 3 टाइम्स आई ए स्क्वायर। अब आप ये देख रहे होंगे कि कौन सा ऑप्शन इसमें मैच कर रहा है, तो ऑप्शन सेकेंड है root three I A square and three I A square. Question number 39, A ball of mass 0.15 kg is dropped from a height of 10 meter, strikes the ground and rebounds at the same height. The magnitude of impulse imparted the ball is what? तो ये देखिए, ये h height 10 metre दिया गया है, यहाँ से बॉल गिरती है। जब बॉल गिरती है तो यहाँ पर टकराएगी। Velocity attain, attain by ball while striking the ground, जब स्ट्राइक करेगा तो अंडर रूट टू जी एच होगा, टू जी एच दस गुणे दस गुणे तो ये टेन रूट टू हो जाएगा। अब वैल्यू पुट कर देंगे, रूट टू का 1.414 तो ये 14.14 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। अब क्या कह रहा है कि मैग्नीट्यूड ऑफ इंपल्स, तो magnitude of impulse I equals होता है चेंज इन मोमेंटम, तो मोमेंटम यानी एम भी माइनस भी, तो ये भी से टकराया है और लौट करके जाएगा तो माइनस भी हो जाएगा, तो इस तरह से टू एम भी हो जाएगा, यानी टू इंटू एम, एम का मान 0.15 और भी का मान 14.14, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 4.2420 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। और इसमें आप देख रहे हैं कि डेसिमल के 1 प्लेस तक है, तो यानी थर्ड ऑप्शन होगा 0.2, अ, थर्ड ऑप्शन 4.2 kilogram metre per second. Question number 40, A point object is placed at a distance of 60 centimeter from a convex lens of focal length 30 centimeter. If a plane mirror were put perpendicular to the principal axis of the lens and a distance of 40 centimeter from it, the final image would be formed at a distance of.
देखिए, इसमें ये कहा गया है, एक लेंस है, इसकी फोकल लेंथ सिक्सटी सेंटीमीटर है और इस लेंस से 40 सेंटीमीटर पर एक मिरर रखा गया है। यहाँ से जो रेज है, यानी पॉइंट यहाँ पर रखा गया है, जब ये पॉइंट यहाँ पर रखा गया है, इस फिगर को आप देखिए, यहाँ पे रखा गया है, तो यहाँ से जो रेज है, ये रेज जाएँगी कहाँ पर? अगर ये नहीं होता तो इस फोकस पर जाकर के मिलती। लेकिन तो इस तरह से इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया second, 20 centimetre from the lens, और इमेज होगा it would be real image. Question number 41, two conducting circular loops of radii R1 and R2 are placed in the same plane with their centers coinciding. If R1 is greater than R2, the mutual inductance M between them will be directly proportional to what? ये दो रिंग है, इसका अंदर, अंदर का जो रेडियस है छोटा वाला वो R2 है, बड़े वाले का R1 है। तो बड़े वाले के कारण जो है सेकंड पर जो होगा वो मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, mu naught I upon two R one होगा। अब जो फ्लक्स एसोसिएटेड होगा सेकंड से वह phi equals to B one into A one होगा, तो mu naught I upon two R one into pi R two का स्क्वायर, और फाई इक्वल्स टू होता है एम आई। तो इस तरह से M equals to phi upon I, यानी म्यू नॉट, ये आई, आई यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, mu naught upon two R one pi R two square, mu naught pi upon two ये are to इसका स्क्वायर अपान आर वन। तो अब यहाँ पर प्रोपोर्शनल का साइन देखना है, यानी ये वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगी, तो M proportional R two square upon R one, यानी ऑप्शन होगा first R two square upon R one. A particle of mass m is projected with a velocity v equals to kve, k is great less than 1, k is less than 1 from the surface of the earth. Ve equals to escape velocity है, दिया गया है। Maximum height, uh, above the surface reached by the particle is क्या होगा? तो हाईएस्ट पॉइंट पर जो काइनेटिक एनर्जी होगी वह चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी की इक्वल होगी, that will be one by two M V square equals to M G H upon one plus H by R. अब इसे अगर हम सिंप्लीफाई करें तो V square equals to two G H upon one plus H by R, और ये हम अगर इसको सिंप्लीफाई करते हैं एलसीएम लेकर के तो आर प्लस एच, आर ऊपर चला जाएगा, तो V square R plus H बराबर टू जी एच आर, और वी के जगह पर के भी रखेंगे तो K square V square R plus H equals to two G H R. अब यहाँ से K square two G R R plus H equals to, ये इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वैल्यू आपको मिल करके आ जाएगी h times one minus K square equals to K square R, यानी H equal to K square R upon one minus K square. तो जो ऑप्शन होगा हमारा correct option one, K square R upon one minus K square. Question number 43, 27 drops of same size are charged at 220 volt each. They combine a form bigger drop. Calculate the potential of the bigger drop. Simple question. इसके वॉल्यूम को इक्वल कर लीजिए, 27 into four pi upon three pi r cube, four, और ये बड़ी ड्रॉप के बराबर तो four upon three pi r cube. Capital R और स्मॉल are में रिलेशन मिल गया, capital R equals to three R. Let the charge on small drop be Q, then charge on bigger drop will be 27 Q हो जाएगा, क्योंकि एक का क्यू तो पोटेंशियल ड्रॉप स्मॉल ड्रॉप जो पोटेंशियल ऑफ स्मॉल ड्रॉप होगा वो V equals to K Q by R होगा छोटे के लिए, और बड़े के लिए हो जाएगा क्यू की जगह पर सत्ताईस क्यू और ये आर की जगह पर थ्री are. तो इस तरह से nine into K Q by R, इसकी वैल्यू जो है दी गई है टू ट्वेंटी, तो इसका मतलब हो गया कि one nine eight zero volt, यानी ऑप्शन होगा वन। फोर्टी फोर, ये step down transformer connected to an AC mains supply of 220 volt is made up to operate at 11 volt 44 watt lamp. Ignoring power losses the transformer, what is the current in the primary circuit? तो P equals to V I से I equals to P by V, power दिया गया 44 upon 11, ये हो गया तो 4 एम्पियर। अगर कोई पावर लॉस नहीं है तो प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल में जो पावर होता है वो सेम होता है। इसका मतलब हो गया कि वी एस आई एस बराबर वी पी आई पी, तो I P बराबर V S I S upon V P, value put करेंगे ग्यारह, ये eleven into four upon two twenty, तो ये वन बाई फोर यानी जीरो पॉइंट टू एम्पियर हो जाएगा, यानी सेकेंड ऑप्शन होगा हमारा zero point two ampere. A series LCR circuit containing 5 Henry inductor, 80 microfarad capacitor and 40 ohm resistor is connected to 230 volt variable frequency AC source. The angular frequencies of source at which power transfer to the circuit is half the power at the resonant angular frequency are likely to be. कौन सा ऑप्शन होगा? तो L दिया गया 5 हेनरी, C 80 माइक्रोफैराड, चेंज कर लेंगे टेन पावर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करके, F 40 ओम दिया, R 40 ओम दिया है और V का मान 230 वोल्ट दिया है। तो resonant frequency omega R equals to one upon under root L C, इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप, दिया जाएगा 50 रेडियन पर सेकेंड। और Q जो क्वालिटी फैक्टर होता है ये ओमेगा अपान डेल्टा ओमेगा, और इसकी value omega L upon R होती है, तो इससे डेल, इन दोनों को अगर हम बराबर करें तो डेल्टा ओमेगा बराबर आर बाई एल, आर 40 दिया गया और ये 5, तो 8 रेडियन पर सेकेंड। अब जो ओमेगा मिनिमम है, omega R minus delta omega upon two होता है, तो 50 माइनस ये 8 अपान टू, तो ये 46 रेडियन पर सेकेंड हो जाएगा, और ये हो जाएगा 50 प्लस 4 यानी 54 रेडियन पर सेकेंड। तो इस तरह से हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा, यह करेक्ट ऑप्शन होगा 4, 46 radian per second and 54 radian per second.
Question number 46 logic gate से रिलेटेड है, सिंपल क्वेश्चन। इसमें ए बी सी ये दिए गए हैं और यहाँ पर एक गेट दिया गया है। तो सबसे पहला काम आप करेंगे कि ए बी सी ये नोट करेंगे। तो देखिए ये जो गैप है जीरो से T one, T one, T two, T two, T three, T three से टी फोर, टी फोर से टी फाइव, इसे आप नोट करेंगे। तो जीरो से टी वन के बीच में यहां पर देखिए ए का मान जीरो है, बी का मान, बी का मान भी क्या है, जीरो है। तो पहले आप इसमें ए का मान लिख लीजिए, बी का मान लिख लीजिए। फिर यहां देखिए ये जो पहला है इसे ये, अ, एंड गेट है तो मल्टीप्लाई करेगा, ए इंटू बी मिलेगा, तो यानी वाई वन बराबर ए इंटू बी मिल जाएगा यहां से। यहां से ये नैंड गेट है तो इन्वर्ट करेगा तो बी और सी आ रहा है तो B C, B dot C का इन्वर्ट हो जाएगा, बार हो जाएगा। और ये दोनों यहां पर आ रहे हैं, आर गेट है, जुड़ने का काम करेगा। तो जब जुड़ने का काम करेगा तो ये दोनों को जो आउटपुट आ रहा है वाई वन और वाई टू इसको जोड़ देगा। तो इस तरह से इसकी वैल्यू पुट करके आप ये देखेंगे तो ये लास्ट में आपको मिलेगा कि जो आउटपुट है यह सब वन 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 है, यानी आपका करेक्ट ऑप्शन होगा थ्री स्टेट लाइन। ये देखिए five volt higher state. Three resistors having resistances R1, R2 and R3 are connected as shown in the given circuit. The ratio I3 by I1 of currents in terms of resistance used in the circuit is क्या होगा? तो देखिए R3 में जो करंट होगी यह करंट होगी I3 बराबर R2 upon R2 plus R3 into I1। I1 को इधर भेज दीजिए तो R2 upon R2 plus R3, simple सा ऑप्शन मिल गया, third option R2 upon R2 plus R3. 48. A car starts from rest and accelerates at 5 meter per second square. At t equals to 4 second, a ball is dropped out of the window by a person sitting in the car. What is the velocity and acceleration of the ball at t equals to 6 second? G का मान दिया गया 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो पहला तो हम ये फाइंड करेंगे कि जो है वो स्टार्ट किया जीरो से और चार सेकंड तक चला, तो चार सेकंड तक उसकी वेलोसिटी क्या हो गई, तो we x बराबर हो जाएगा ये u plus ए टी से 20 मीटर पर सेकेंड। जब वह 20 मीटर पर सेकेंड पर पहुंचता है, माने उसकी स्पीड है, उसी समय वह, अ, कार के विंडो से बॉल को ड्रॉप करता है। तो बॉल जब वहां से छूटेगी तो अंडर ग्रेविटी गिरेगी, जब अंडर ग्रेविटी गिरेगी तो ए वाई का मान जो है वो एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हो जाएगा। अब जो वेलोसिटी है वो नीचे की तरफ गिरेगा, तो वी वाई बराबर U Y plus G T, तो ये हो जाएगा 20 मीटर पर सेकेंड। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि कार की वेलोसिटी यानी जो हॉरिजॉन्टल है वो we x है और जो वर्टिकल डाउनवर्ड है ये वी वाई है, दोनों 90 डिग्री पर हैं। तो इसका मतलब इसका जो रिजल्टेंट वेलोसिटी होगा ये v equals to under root V x square plus V y square, यानी under root twenty square plus twenty square, तो twenty root two metre per second. और एक्सीलरेशन पूछा है तो acceleration t equal to six second पर है, T equals to six second पर है तो उस स्थिति में फिर ये क्या होगा? उस स्थिति में यह नीचे की तरफ जो है गिरेगा, तो नीचे की तरफ गिरेगा तो एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी जी का मान 10 हो जाएगा। Option first twenty root two metre per second और acceleration 10 metre per second square. Question number 49, A particle moving a circle of radius capital R with a uniform speed takes a time capital T to complete one revolution. If this particle were projected with the same speed at an angle theta to the horizontal, the maximum height attained by the equal 4R. The angle of projection theta is, theta find करना आपको, ये देखिए u बराबर 2 पाई r upon t दिया गया है। When projected horizontally with an angle theta से अगर, तो h बराबर क्या होता है, u square sine square theta upon two g, ये वैल्यू हो गई। अब कंडीशन है कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन की h बराबर फोर आर है, तो वैल्यू पुट करते हैं। H, h के जगह पर u square sine square theta upon two g बराबर फोर आर और u के जगह पर पुट करेंगे two pi r upon t, तो two pi r upon t का होल स्क्वायर। तो इस तरह से four pi square r square sine square theta upon two g equals to four r, तो इससे sine square theta equals to two g t square upon pi square r. हमें वैल्यू चाहिए साइन थीटा की, तो साइन थीटा बराबर अंडर रूट हो जाएगा और रूट है तो पावर वन बाई टू लिख सकते हैं। थीटा चाहिए तो साइन इनवर्स हो जाएगा, तो theta equal to sine inverse two g two, two g t square by pi square upon r whole power one by two. तो जो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन थीटा होगा ये ऑप्शन होगा one, theta equals to sine inverse under root two g t square by pi square r. Question number 50, in the product F equals to Q V cross B, ये दिया गया है Q V cross into B I plus B J plus B naught K. For Q equals to 1 and V equals to two I plus four J plus six K, F equals to four I minus twenty J plus twelve K, what will be the complete expression for B? B के लिए जो एक्सप्रेशन है B I plus B Y J plus इस तरह से जो मिलेगा वह क्या होगा? तो देखिए यह बराबर Q times V cross B है, F का मान दिया गया four I minus twenty J plus twelve K, Q का मान one coulomb, V two I plus four J plus six K. तो Q V cross B बराबर हो गया one into V cross B. अब यहाँ वैल्यू पर पुट करें तो आई जे के और ये हो गया two four six, two four six और बी वाला हो गया बी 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 not. अब इसे सिंप्लीफाई करें तो सिंप्लीफाई करेंगे तो I times four B naught minus six B minus J times two B naught minus six B plus K times two B minus four B. इसे और सिंप्लीफाई करें तो four B naught minus six B I minus two B naught minus six B J और यहां से हो गया माइनस टू बी के।
अब ये जो वैल्यू है एफ़ का है तो एफ़ दिया गया है four i minus twenty j plus twelve k बराबर four b naught minus six b i minus two b naught minus six b j minus two b k, इसे कंपेयर कर देंगे। तो जब कंपेयर करेंगे तो यहाँ से देखिए के वाले को पहले कंपेयर करें तो minus two b equals to twelve तो b equals to minus six हो गया। अब b की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हैं तो four b naught minus six b बराबर फोर है तो four b naught equals to six minus six plus four तो छत्तीस माइनस छत्तीस और प्लस चार तो हो गया माइनस बत्तीस। अब ये किसके बराबर है? फोर बी नाट के बराबर है। तो जब फोर बी नाट के बराबर है तो बी नाट बराबर हो गया माइनस एट। तो b equals to minus six i minus six j minus eight k, यानी करेक्ट ऑप्शन होगा third minus six i minus six j minus eight k.